हमारे यूटूब चेनल एक तसमाचार को सब्क्रेब कीजिए, शेर कीजिए, बेल के बटन को दबाए और हमारी नई-नई खबरे देखे धन्यवाद लोग सभाचुनाव 2024 के दूसरे चरण 26 अप्रेल को विधान सभाक्षेतर सागवाडा 160 के भाग संख्या 68 के मतदान बुथ राज किया उच प्रात्मिक स्कूल छत्रपुरा में 174 पीडियों ने मतदान किया, जिसमें मतताता सूची में क्रमांग संख्या 281 पर दर्ज पुंजा खुंजी डेंडोर उम्र 90 वर्ष, 287 पर दर्ज सोहनलाल पुंजा डेंडोर उम्र 58 वर्ष, 278 पर दर्ज शीवराम सोहनलाल डेंडोर उम्र 38 वर्ष तथा क्रमांग 289 पर दर्ज रितिक शिवराम इस दोरान निर्वाचन अधिकारी और कर्मचारी गंड के साथ चार पीडियों के सदस्यों ने पुधारोपन किया और उनका माला पहना कर स्वागत सम्मान किया गया जैसा कि आप देख रहे हैं मुझे यहां सेक्टर ओफिसर का चार सोफा है और मैं यहां विजित करना है तो बड़ी खोशी हुई कि यहां इस बुध पर चार पीडिया एक साथ मत्तान करेंगी इनके मुख्या होजा भई है दादा जी हमारे साथ खड़े हैं उनके बेटे हैं उनके भी दूसरी पीडि यानकी चार पीडिया एक साथ लोगतंतर उत्सव को मलाएंगे निश्चित ही हमारे शेतर के लिए बहुत ही सुभग की बात है और मैं तो यह चाहूँगा कि हर गुत पर ऐसे कहीं कहीं चार या पान पीडिया मद्दान करती हैं सर बताईया यह हमारे बियोलो साब है बियोलो साब बताईये आपने काफी प्रयास करके ऐसा खोज हमें एकता समाचर को बताईये सब्सक्राइब बताईये सब्सक्राइब आपके चनल को जन्यवाद में मोतिलाल मकवना बीयोलो पाक्सांक 68 इस देवन्य विलेज में चार पीडिया एक साथ मद्दान कर रही है जिन में मुझाज जी डेंडोर सुपुत्र सौनला जी डेंडोर उनके पुत्र शिवराम डे अगे करी में दादा पेली वेरा वोट करी रही है अगे बताओ यह इनके पुत्र है पुझा दादा के वैसा बताईये आज चार पीडि बड़ी खुशी का दिन है और पूरे श्यत्रे में पूरे हिंदूस्तान में एक लोगों की नजर आपके उपर है कि आज चार पीडि एक साथ देखने को मिल रही है बताईये इस पुरे सागड़ा बलग नो रास्तान बलग में सबसे चार पीडि अमारी चार पीडि के बराबर हम प्रेली बार कर रहे हैं और आप सब को दन्यवाद्य दूसरे इनके बेटे हैं पहली पीडी डूसरी पीडी यह तीसरी पीडि हमारे बीच है बैसा बताईये आज आपके पर दादा दादा पीता जी और आपके बेटे सबी आज मददान कररे हैं, बताइए कि यूवा हमारे बीचे जो पहली बार मददान कर रहे हैं, बताइए कैसा लग रहा है आपको, आज आज आपके पिता जी, आपके दादा जी और परदा जी एक सा अध में खड़े हुए चार पिड़ी बताइए, कि वारे हैं कि हम यह चाहते हैं कि इसी तरह से चाहर की जगे पांस पीड़ी भी हो तो अच्छे से अच्छे मद्दान हो और कोई भी सरकार बने अधिक से अधिक विकास होना चाहिए आगे वाली पीड़ी सबसे ज़्यादा यह कि अपने हमारे बच्चे आगे से आगे बढ़े और पढ़े कुछ ने कुछ करे यह दन्यावाद